दोस्तों, इस देश के हर एक माँ बाप अपने बच्चों को या तो डॉक्टर या इंजीनियर बनाना चाहते हैं, जिस वजह से हर साल मेडिकल और Engineering Entrance exams में लाखों लोग, लाखों बच्चे बैठते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो अपनी मेरिट पर वह एंट्रेंस एग्जाम क्लियर कर जाते हैं। जो बच्चे अपनी मेरिट पर वो एग्जाम नहीं क्लियर कर पाते, उनके लिए पैसा ही मेरिट बन जाता है। फिल्म में बोला गया ये डायलॉग Halahal का पूरा सार समझा देता है। So hello folks, welcome to my channel Review Rowdy. I am your host and दोस्त कुशल नारसरिया। दोस्तों, आज मैं रिव्यू करने वाला हूं मंडे को रिलीज हुई Eros Now की ओरिजिनल मूवी Halahal का, starring Sachin Khedekar sir and Barun Sobti in prominent roles. Halahal का लिटरल मीनिंग होता है जहर। इस फिल्म में पैसे को जहर बताया गया है, जो अगर इंसान के दिमाग, उसके दिल में घुस जाए ना, तो ये पैसे का जहर उसकी सारी मोरालिटीज, उसके सारे प्रिंसिपल्स को मारकर उसे एक खोखला इंसान बना देता है, दानव तक बना देता है। फिल्म में यही दिखाया गया है। हमारे देश में साल 2013 में मध्य प्रदेश स्टेट में एक बहुत बड़ा Scam उजागर हुआ था, Vyapam Scam के नाम पर। Vyapam मध्य प्रदेश स्टेट की एग्जाम है, ये स्टेट गवर्नमेंट लेड एग्जाम है, जिसके तहत अलग अलग कोर्सेज में ये एग्जाम देकर मध्य प्रदेश स्टेट के स्टूडेंट्स अलग अलग कोर्सेज में एडमिशन पा सकते हैं। इंजीनियरिंग, मेडिकल और भी कई सारे कोर्सेज है इसके अंदर। Scam ये आया था कि प्रॉक्सी स्टूडेंट्स बिठाकर अलग अलग स्टेट से टॉपर स्टूडेंट्स को लाकर, मध्य प्रदेश के एक्स टॉपर स्टूडेंट्स जो पहले ही एग्जाम बैठ चुके हैं उनको बिठाकर अनडिजर्विंग स्टूडेंट्स की जगह पर वो एग्जाम लिखवाते थे, जिस वजह से जिस स्टूडेंट ने वो प्रॉक्सी बिठाने का पैसा दिया उसको उसके मन चाहे इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल जाए, वो एडमिट कार्ड दिखाकर और वो मार्कशीट दिखाकर। ये एक Scam था। साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट्स ने अपने एग्जामिनेशन सेंटर्स में ब्राइबिंग की ताकि उनको आंसर शीट्स एग्जाम स्टार्ट होने के पहले ही मिल जाए और वो पूरा कॉपी वगैरह मार के टॉप कर सकें। ऐसे कई सारे रिलेटेड Scam खुले Vyapam एग्जाम को लेकर। That is the reason 2013 में जब ये Scam सामने आया पूरा देश हिल गया था। इसी Scam को बैकड्रॉप बनाकर Halahal में एक फिक्शनलाइज स्टोरी गढ़ी गई है, जिसमें हमें यह दिखाया गया है कि Sachin Khedekar सर एक डॉक्टर हैं, अपने परिवार के साथ रोहतक में रहते हैं, उनकी वाइफ है और दो बेटियां हैं, जिसमें से जो बड़ी बेटी है उनकी वो दिल्ली में एक टॉप मेडिकल कॉलेज में पढ़ रही है। उसने Entrance एग्जाम अपनी मेरिट पर क्लियर किया and she was a state topper. लेकिन एक दिन Sachin Khedekar को अपने जब वो डिस्पेंसरी में बैठे होते हैं उनको न्यूज़ मिलती है कि उनकी बेटी हाईवे पर मरी हुई पाई गई, उसकी पूरी लाश जल गई है। वो शौक में आ जाते हैं, रोहतक से दिल्ली आते हैं, पुलिस वालों से डील करते हैं, पता करने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली होता क्या है। उनका शक जाता है उनकी बेटी की ऑटोप्सी रिपोर्ट पर। Since he is a doctor, autopsy report वो समझते हैं और उनको लगता है कि ये रिपोर्ट सही नहीं बनाई गई है, कुछ तो गड़बड़ है जो छुपाया जा रहा है, उनकी बेटी के बारे में सही डिटेल्स नहीं दी जा रही है, कुछ तो झोल चल रहा है। उनको ये डाउट हो जाता है। वो मदद लेते हैं Barun Sobti की, who is a local police inspector, और आगे जाकर इसमें परत बाय परत एक बहुत ही बड़ा एडमिशन से रिलेटेड Scam एक्सपोज होता है, which is very much in line with the Vyapam scam. So ये मूवी की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। Sachin Khedekar sir outstanding actor तो है ही, और ये बात मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है कि इस मूवी में भी उन्होंने बहुत ही उम्दा काम किया है। लेकिन इस मूवी की सबसे बड़ी डिस्कवरी, सबसे बड़ी एसेट है Barun Sobti की performance. He is the same guy who was the second lead in Asur, Arshad Warsi के सामने। So Barun is a total discovery in this movie. पूरी मूवी में वो छा गए हैं और ये दोनों मिलकर जिस तरह से केस सॉल्व करते हैं, जिस तरह से एक एक परतें खुलती जाती हैं, इनके कनेक्शंस डेवलप होते जाते हैं, what you will witness on screen is totally unbelievable, totally shocking. ये मूवी Halahal ये प्रूव करती है कि आपको एक आउटस्टैंडिंग और एक वर्ल्ड क्लास सिनेमा बनाने के लिए कोई बड़ी स्टार कास्ट, बड़ा प्रोडक्शन हाउस, बड़ा पैसा, बैकग्राउंड स्कोर, शोर शराबा नहीं चाहिए होता है। आपके पास अगर स्क्रिप्ट अच्छी है, कहानी अच्छी है, इंटेंशन अच्छा है, आप झंडे गाड़ दोगे स्क्रीन पे। The movie is simply outstanding.
1.5 घंटे की मूवी है एंड I assure you एक सेकंड भी मिस करने जैसा नहीं है। पूरी मूवी आपको बांध के रखती है। जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ती जाती हैं नैरेटिव और भी ज़्यादा इंटेंस होते जाता है और भी ज़्यादा खौफनाक और भयानक होते जाता है। And the climax is totally unexpected. मैं यहाँ पे कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहता, कुछ भी रिवील नहीं करना चाहता। It's an experiential cinema, एक सस्पेंस थ्रिलर टाइप ड्रामा बनाने की कोशिश की गई है जो हमारे देश के one of the biggest scam से रिलेटेड है। So there is no reason for you, there is no reason for me to detest this movie in any which ways. ये हर एक पैरामीटर पर, एंटरटेनमेंट के पैरामीटर पर, एंगेजमेंट फैक्टर के पैरामीटर पर, एक एड्रेनलिन रश देने के पैरामीटर पर, सभी पैरामीटर पर ये फुल मार्क्स स्कोर करती है। बहुत ही बेहतरीन फिल्म बनाई है। I would urge that this movie reaches to maximum audiences. अगर आपके पास Eros Now का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो सिर्फ ये मूवी देखने के लिए भी ले लो, it's totally worth it. बहुत ही ईमानदारी के साथ एक नैरेटिव हमारे सामने रखा गया है। इसके राइटर हैं Zeeshan Qadri, हमारे अपने डेफिनेट Gangs of Wasseypur के। Gangs of Wasseypur भी उनके भी वो को राइटर थे। ये मूवी उन्होंने खुद लिखी है, प्रोड्यूस भी की है। And I hats off to that guy. Never expected such a decent cinema, such a outstanding cinema from him. Writing film की बहुत अच्छी है, डायलॉग्स बहुत अच्छे हैं, ओवरऑल जो प्रोडक्शन डिज़ाइन है, जो सेटअप है, बहुत अच्छा है। 90% of the time there is no background score, there is no background music. ऐसा लगता है कि क्राइम पेट्रोल जैसा कोई एपिसोड चल रहा है जहाँ पे एक क्राइम सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है with an very intense and engaging atmosphere. मैं इस मूवी को, Halahal को, which is an Eros Now original movie, इसे मैं एक परफेक्ट रेटिंग देता हूँ, पूरे 5 में से 5। ये मूवी बिल्कुल भी मिस मत करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करना। I am happy to see कि इसकी IMDb rating भी बहुत अच्छी है। So there is no doubt, there is no reason for you to miss this movie. इसमें कोई खामी नहीं है, एकदम परफेक्ट सिनेमा बनाया गया है। इसके मेकर्स के, इसके एक्टर्स की मैं दाद देना चाहूँगा। जल्द से जल्द इस मूवी को देख डालो। There is nothing like this produced earlier in Bollywood on Vyapam scam to be precise. ये Scam के बारे में जो भी आपकी जिज्ञासा ही थी, जो भी आपको नहीं पता था, वो इस फिल्म में अगर आप डेसिफर कर पाओगे तो आपको ज़रूर पता चल जाएगा। My Rowdy rating will be perfect rating, पूरे 5 में से 5 देना चाहता हूं मैं इस मूवी को। फटाफट इस मूवी को देख डालो। सो अगर आपने मेरा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लो यार, 2 सेकेंड 2 मिनट लगते हैं, राइट। उसके बाजू में जो bell icon है उसको भी दबा दो, ताकि जब भी मैं अपना नया रिव्यू अपलोड करूँ आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आप लोग मुझे Facebook, इंस्टाग्राम और Twitter सभी जगह पर फॉलो कर सकते हो। सभी जगह पर मेरे प्रोफाइल्स Review Rowdy के नाम से ही है। The digital partner of this channel is Five Havoc Digital and the co branding partner is Chai Pakoda Productions. बहुत जल्दी मैं आपके सामने फिर से आऊँगा। एक वुड सिलेक्ट की वेब सीरीज कल रिलीज हो रही है, उसका भी मैं रिव्यू करूंगा, आश्रम का भी करूंगा, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मेरी पेंडिंग थी, मैं कुछ ना कुछ नया रिव्यू लेकर आपके सामने आता रहूंगा। सो इसलिए मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरे साथ कनेक्टेड रहिए। Stay tuned, stay filmy and stay rowdy.